ओके एवरीवन, तो CSS को आगे बढ़ाते हुए अब बनाता हूँ मैं हमारा 15 चैप्टर 15 अंडर स्कोर CSS, और इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ जो अब विड्थ होती है CSS Layout पे, विड्थ और मैक्सिमम विड्थ के बारे में, ठीक है। तो मैं यहाँ लिखता हूँ लेआउट Width, ठीक, डॉट एच टी एम एल। अब अपनी फटाक से बॉयलर प्लेट लेके आते हैं, पहले इसको क्लोज करते हैं, ठीक है। देखो आपने विड्थ का मतलब तो सिंपल समझ लिया, ठीक है। विड्थ मतलब क्या हुआ, कोई चीज़ की चौड़ाई, कितना चौड़ा हुआ उसको कितना छोटा कर सकते हैं अपन, बड़ा कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल लेता हूँ मैं एक कि मान लो आपका स्क्रीन का जो साइज़ है, जैसे लैपटॉप है आपका या कंप्यूटर है आपका, ठीक है, उसमें देखो सबके में स्क्रीन साइज़ अलग अलग होता है ना। किसी में होता है नाइनटीन ट्वेंटी बाय कुछ होता है, किसी में आठ सौ बाई छः सौ, किसी में one three six six by seven sixty eight, ऐसे अलग अलग साइजेस होते हैं, ठीक है। अब मान लो कि आपने एक टेबल बनाया यहाँ पे, ओके, आपने ये टेबल बनाया। अब ये टेबल क्या होगा, हर कंप्यूटर के हिसाब से अलग अलग दिखेगा अगर आप इसको एक पर्टिकुलरली स्ट्रेंथ दे देते हो। मान लो आपने एक टेबल बनाया और उस पर आपने दे दिया इसको वन थाउजेंड पिक्सल, इसको छोड़ दो, इसको काट दो, वन थाउजेंड पिक्सल आपने इसकी विड्थ दी है, ठीक है। अब आपका जो सिस्टम है, आपका सिस्टम मान लो one three six six by seven sixty eight है, ठीक है, ये आपके कंप्यूटर की चौड़ाई हो गई, ये सब में होता है रेजोल्यूशन, ठीक है। अब क्या होगा कि ये जो ये जो बना हुआ है टेबल ना, ये आपके में हो सकता है इतने बड़े रूप में दिखे, ठीक है, क्योंकि इतना स्पेस 300 के लिए काफ़ी है, है ना। इसकी चौड़ाई one thousand, one thousand minus one three six six minus one thousand करोगे तो ये आपका थ्री सिक्सटी सिक्स ये बचता है, ठीक है। अब प्रॉब्लम क्या होती है कि मान लो मेरा सिस्टम अगर और बड़ा है, मतलब मेरा रेजोल्यूशन one nine two zero by इतना बाई इतना है, ठीक है, ये यहाँ से खींचते हैं अपन इतना, ठीक है। तो अब देखो अगर ये टेबल वन थाउजेंड है और मेरा क्या है उन्नीस सौ है, उन्नीस सौ बीस जो बनता है, तो ये कितना छोटा सा दिखेगा इसमें, है ना। तो मैं ये चाहता हूँ कि हर एक व्यक्ति के ब्राउज़र के हिसाब से ये जो टेबल है ये अपने आप को एडजस्ट कर ले। ये अपन ने लास्ट चैप्टर पे भी हल्का फुल्का देखा था ना, मैं उसको थोड़ा सा और ब्रीफ कर रहा हूँ आपको, ठीक है। क्योंकि अगर कोई टैग लेते हो आप तो टैग के बीच में ये बेसिकली कैसे इसकी वर्किंग होगी ना, हम इसको समझते हैं, ठीक है।
तो मैं एक काम करता हूँ, इसको ओपन रहने देता हूँ, हाँ ओपन ही रहने देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। <coughs> आ, इसमें ना हमारे पास एक ऑप्शन होता है मैक्सिमम विड्थ का, ठीक है, हम उसके थ्रू ये सारा का सारा करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं एक लेता हूँ यहाँ पे एच टू, ठीक, और यहाँ पर लिखता हूँ कि एक मिनट पहले तो मैं ये ओपन करता हूँ, रिफ्रेश फिफ्टीन है ना, फिफ्टीन, ठीक है, ओके। एक एच टू लेता हूँ, एच टू में लिखता हूँ यहाँ पे C S S max width, ठीक। नीचे आ जाओ, इसको सेव करो, देखो आ गया क्या ये, इसको सेव करते हैं C S S max width. इसको एक बार मैं रिफ्रेश, क्या हो गया, लाइव पे नहीं आया, हाँ आ गया, ओके परफेक्ट। अब क्या करो, एक डी आई वी टैग लो। मैं अभी आपको हेडिंग वेडिंग में नहीं बता रहा हूँ, ठीक है, मैं एच टी एम एल पे जो डी आई वी टैग होता है वहाँ पे कैसे करना है क्लास के थ्रू मैं वो दिखा रहा हूँ, ठीक है। एक डी आई वी लेता हूँ मैं और डी आई वी पे यहाँ पर एक क्लास दे देता हूँ सी एस एस के लिए, ठीक है। इस क्लास का नाम दे देता हूँ मान लो ई एक्स वन, ठीक है। यहाँ लिख देता हूँ कि दिस डिवीज़न टैग या डिवीज़न एलिमेंट ई एन टी, ठीक है, हैज़ अ विड्थ ऑफ, इसको अपन पाँच सौ कर देंगे, पाँच सौ पी एक्स कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे नीचे आ जाओ और क्योंकि डिवीज़न टैग एक पूरा कवर करता है तो मैं यहाँ एक बी आर ले लेता हूँ, ब्रेक ले लेता हूँ, ठीक है। सिंपल बना रहा हूँ मैं अभी। फिर एक तो भी डिवीज़न टैग ले लेता हूँ मैं। अब इस पर भी मैं एक क्लास दे देता हूँ और इस क्लास को दे देता हूँ एग्जाम्पल टू, ई एक्स टू, ठीक है। और यहाँ पर लिख देता हूँ कि this sorry this D I V element has a max width, ठीक है। आप अंतर समझ जाओगे कि विड्थ और Max-Width में क्या अंतर होता है। Max width of 500 P X, same जो हमने ऊपर दिया है हमने वही चीज़ नीचे दी है, ठीक है। अब देखो क्या करेंगे अपन, क्या करेंगे यहाँ पर ब्राउज़र को छोटा बड़ा करेंगे, ठीक है। तो अभी आप देखना कि ये कैसे बेसिकली ये चीज़ें जो होती हैं ये बनेंगी, ठीक। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे ऊपर जाते हैं क्लास पे, ठीक है। अब ये जो अपन ने लिखा है ना, इसको अपन, मैं पहले ना इसको रीसेट करता हूँ, ये इसका साइज़ देख लेते हैं, रीसेट, ओके। अच्छा रीसेट में तो आपको बहुत छोटा दिखेगा ये, तो ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। मैं नीचे आता हूँ, यहाँ पे लेता हूँ अपनी स्टाइल, ठीक।
और स्टाइल पे यहाँ पर ई एक्स वन लिया है ना पहले अपन ने, तो अपन क्या करते हैं, डी आई वी के अंदर जो अपन ने ई एक्स वन लिया है क्लास, ठीक है, हम उस पर क्या करने वाले हैं, अपन उसको बोल रहे हैं कि उसका जो Width है, ठीक, अपन ने Width की बात करी है, मैक्सिमम Width नहीं, इसका Width कर दो 500 पी एक्स सबसे पहले, ठीक है। उसके बाद फिर नीचे आ जाओ, इसके मार्जिन को मैं कर देता हूँ ऑटो, ठीक है। फिर नीचे आ जाओ और इसमें एक क्या करता हूँ, प्यारा सा बॉर्डर दे देता हूँ, थ्री पिक्सल का बॉर्डर दे देता हूँ, ठीक है, सॉलिड। और इसको कर देता हूँ मैं आ, आ, कुछ डार्क ब्लू, ये हो गया, ठीक है, आपको साफ साफ दिख रहा है ना। अब मैं नीचे आता हूँ, अब जाता हूँ ई एक्स वन मेरा कंप्लीट, अब मैं जाता हूँ ई एक्स टू पे, तो मैं क्या करूँगा, डी आई वी, ठीक, डॉट एग्जाम्पल टू, हम्म, फिर नीचे आता हूँ, एग्जाम्पल टू मैंने यहाँ से उठाया है ना। अब मैं इसका कोडिंग करने वाला हूँ। मैं यहाँ पे बोलता हूँ कि भाई अब पहले आपने Width यूज़ किया था ना, अब आप Max-Width यूज़ करो, Max-Width और सेम रखो 500 पी एक्स, ठीक है, P x for pixel. Margin को इसका भी मैं ऑटो कर देता हूँ, ठीक, और इसका भी बॉर्डर मैं कर देता हूँ थ्री पी एक्स, ठीक है, सॉलिड, और इसका कुछ और कलर कर देते हैं अपन, अपन डार्क रेड कर देते हैं, एक बार देख लेते हैं, ये देखो परफेक्ट, ठीक। अब मैं ब्राउज़र को थोड़ा सा छोटा बड़ा करता हूँ तो देखो आप Max-Width और मैक्सिमम Width में अंतर समझ में आएगा, ठीक है। मैं इसको थोड़ा छोटा करता हूँ, अभी आप देखो ये एक छोटा सा आपके पास यहाँ कर्सर आ गया, ठीक है। देखो हमने ऊपर वाले को क्या लिया है, Width लिया है, और नीचे वाले को Max-Width. मैं देखो इसको बड़ा छोटा कर रहा हूँ, ये देखो नीचे वाला भी साथ साथ बड़ा हो रहा है, है ना, और ये ऊपर वाला कट गया, यहाँ पे नहीं आया, मुझको ये देखो ऐसे करना पड़ा। आपको अंतर समझ में आया प्रॉपर? ये देखो ये कैसे हो रहा है, देखो Max-Width देख रहे हो आप, यही चीज़ होती है, ये इसकी प्रॉपर्टी। तो जब भी आप ब्राउज़र यूज़ करोगे ना, आप कोशिश करो अगर आपका पर्टिकुलरली सब कुछ डिफाइन है तब तो आप Width यूज़ करो, कोई प्रॉब्लम नहीं। अदरवाइज़ आपको ये लगता है कि यूज़र फ्रेंडली बनाना है इन्वायरमेंट को, या जो आप एप्लीकेशन डिज़ाइन कर रहे हो, जो H T M L page design कर रहे हो, उसको थोड़ा सा रिस्पॉन्सिव करना है आपको, तो आप वहाँ पे हर ब्राउज़र के हिसाब से मैक्सिमम Width लेना, ठीक है। आप वहाँ पे ये नहीं लेना, Width मत लेना, ठीक है, मैक्सिमम Width का यूज़ ज़्यादा करना। उसको आप जो डिज़ाइन सेट करना चाहते हो मिनिमम मैक्सिमम वो सेट कर दो, प्रॉपरली वो आपका काम करेगा।
ठीक है, तो ये था अपना छोटा सा प्यारा सा चैप्टर जिसमें आप विड्थ के बारे में प्रॉपर पढ़ोगे, ठीक है, आप पढ़ चुके हो सॉरी। तो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। मैं रोकता हूँ इस ट्यूटोरियल को और फटाक से बढ़ते हैं नए चैप्टर की तरफ। ओके, चलो।